हम ऐसा मान के चलते कि प्रॉपर्टी की प्राइसेस हमेशा बढ़ती रहेंगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको एक ग्राफ दिखाने वाला हूँ, उससे आपको आइडिया आ जाएगा कि प्रॉपर्टी के प्राइसेस जैसे बढ़ते हैं वैसे घटती भी है। तो चलिए देखते हैं ग्राफ। तो यहाँ पे डार्विन सिटी का ग्राफ दिया है इन लोगों ने। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आपने घर जून 2012 में लिया होता तो आपको 105 ए इंडेक्स पे मिल जाता घर, कोई भी जो एवरेज घर है। और अगर आपने उसको सेल किया होता जून 2020 में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ग्राफ नीचे जा रहा है। तो यहाँ पे 105 के आसपास वैल्यू है इंडेक्स की। और यहाँ पे अगर देखें हम लोग जून 2020 में, तो इस इंडेक्स की वैल्यू हो चुकी है 86.9, मतलब प्रॉपर्टी के प्राइसेस, एवरेज प्राइसेस जो है कम हो चुके हैं। तो अगर आपने घर लिया होता 2012 में और उसको सेल किया होता 2020 में तो आपको लॉस हो जाता। लेकिन हर सिटी का ये जो ग्राफ है वो अलग-अलग है। तो यहाँ पे अगर आप देखते हैं, ये टॉप वाला जो ग्राफ है ये सिडनी का ग्राफ है। तो सिडनी में आप देख सकते हैं, अगर आपने घर 2012 में लिया होता तो ऑब्वियसली उसकी प्राइस ऑलमोस्ट डबल हो जाती है ना। 100 का ऑलमोस्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं 174 इंडेक्स हो चुका है। लेकिन उसके बाद प्रॉपर्टी के प्राइसेस कम भी हो चुके हैं, यहाँ पे देख सकते हैं अराउंड 2019 के आसपास, और फिर से बढ़ गए हैं। और कोविड के बाद 2020 में कोविड ख़त्म हो गया, 2020-21 में, उसके बाद प्रॉपर्टी के प्राइसेस फिर से बढ़ गए सिडनी में। तो अभी नीचे जाते हैं, नीचे वाला कौन सा सिटी है देखते हैं। तो ये वाला जो है होबार्ट का है। होबार्ट में प्राइसेस हमेशा बढ़ते ही जा रहे हैं, यहाँ पे देख सकते थोड़े से कम हो चुके हैं लेकिन हमेशा बढ़ते जा रहे हैं। सिडनी जैसा ही ग्राफ दिख रहा है, लेकिन सिडनी में अगर आप देखें तो 2011 से 2015-16 तक काफ़ी सारा ग्रोथ दिख रहा है। तो नेक्स्ट ग्राफ देखते हैं, यहाँ पे मेलबर्न सिटी का है। Melbourne city is again following the Sydney. अब अगर इंडेक्स की बात करते हैं हम लोग तो यहाँ पे देख सकते हैं कि 2011 से लगातार प्राइसेस बढ़ते जा रहे हैं और यहाँ पे फिर थोड़ा कम हो चुके 2019 के आसपास, और फिर कोविड आ गया था तो नीचे ही रह गए थे और उसके बाद फिर से बढ़ने लगे। अभी नीचे आते हैं, ये वाला जो है वो weighted average of eight capital cities, मतलब सारे सिटी का मिला के उन्होंने एक एवरेज निकाला है, उसका वो दिखा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एवरेज प्रॉपर्टी प्राइस बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन कुछ इंडिविजुअल सिटी की बात करते हैं हम लोग, जैसे डार्विन है या फिर ये पर्थ है, तो ये दोनों सिटी में ज़्यादा प्रॉपर्टी की ग्रोथ नहीं हुई। एक्चुअली प्रॉपर्टी की वैल्यू कम हो चुकी है यहाँ पे इन सिटीज़ में, और बाकी सारे सिटीज़ में प्रॉपर्टी के प्राइसेस सब बड़े हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एडलेड का ग्राफ यहाँ पे दिखा रहा है, उसके बाद ये ब्रिस्बेन का है। ब्रिस्बेन का भी आप देख सकते हैं पिछले एक दो साल में काफ़ी बढ़ चुका है प्रॉपर्टी के प्राइसेस। और उसके बाद यहाँ पे कैनबेरा देख सकते हैं, कैनबेरा भी ब्रिस्बेन की तरह ग्राफ दिख रहा है इसका भी।
और ये तो वेटेड एवरेज है। तो इससे पता चल जाता है कि अगर आप अज्यूम कर रहे हैं कि प्रॉपर्टी लेने के बाद उसका प्राइस हमेशा बढ़ता रहेगा तो ये बिल्कुल भी गलत है। अगर आप, आपने घर लिया होता है इसे पर्थ या डार्विन में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रॉपर्टी की प्राइसेस कुछ बढ़े नहीं है। तो ये सिटी पे डिपेंड करता है, सिटी कैसा ग्रो कर रहा है और फ्यूचर ग्रोथ कैसे होने वाला है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है, कितने लोग उस सिटी में सेटल हो रहे हैं और काफ़ी सारी चीज़ें रहती है। मतलब इस ओवरऑल डिमांड और सप्लाई के बेसिस पे मार्केट चलता है। अगर डिमांड बहुत ज़्यादा है तो ऑब्वियसली प्राइसेस बढ़ते जाएंगे, जो कि सिडनी के केस में हुआ है, होबार्ट के केस में हुआ है और हाल ही में काफ़ी सारे सिटीज़ में हो रहा है। ब्रिस्बेन में, ब्रिस्बेन के साथ वैसा हुआ है और एडिलेड के साथ भी वैसे ही हुआ है। वैसे प्रॉपर्टी के बारे में आपकी क्या राय है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and have a nice time. Thank you for watching.